Hey, welcome to Code for Interview, welcome to second video in the CRUD application MERN stack project series। और यहाँ पे हम अब एक Project बना रहे हैं जो कि है CRUD application। बिल्कुल बेसिक से हमने स्टार्ट किया है और लास्ट वीडियो में हमने CRUD application का फर्स्ट ऑपरेशन देखा था जो कि था क्रिएट ऑपरेशन। हमने यहाँ पे एक यूजर को क्रिएट किया था जो कि था यहाँ पे Code for Interview. उसकी इन्फॉर्मेशन को हमने यहाँ पे डेटाबेस में सेव कराया था, जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो। एक और यूजर को अगर मैं आपको यहाँ पे ऐड करके दिखाऊँ तो मैं यहाँ पे सपोज पंकज त्रिपाठी, ठीक है, एक और यूज़र को मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा suppose Pankaj and Pankaj at the rate Gmail dot com, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। मैंने यहाँ पे ऐड यूज़र पे क्लिक किया तो ये बिल्कुल सक्सेसफुली यहाँ पे यूज़र ऐड हुआ है। एंड यहाँ पे अगर आप देखो तो अब मेरे पास यहाँ पे दो डॉक्यूमेंट्स आने चाहिए। यहाँ पे कहीं पे रिफ्रेश का बटन होना चाहिए, ये रहा। तो इसको मैंने रिफ्रेश किया एंड यहाँ पे अब आप देखो तो यहाँ पे अब दो डॉक्यूमेंट्स आएंगे क्योंकि अब मेरे पास यहाँ पे दो यूजर्स हैं। पहला यूजर जो मैंने लास्ट वीडियो में ऐड किया था code for interview, next user जो मैंने अभी अभी ऐड किया है पंकज त्रिपाठी। अब जो ये डेटा यहाँ पर है, इस डेटा को मेरे को निकालना है डेटाबेस में से। अब इस डेटा को मेरे को निकालना है और मेरे को इस डेटा को शो करना है अपने यहाँ पर फ्रंट एंड पर। तो इस डेटा अब यहाँ पे मेरे को बेसिकली हम यहाँ पे मेरे को फ्रंट एंड पे एक टेबल बनानी है। उस टेबल में मेरे को डेटा डालना है और उस टेबल में डेटा डाल के मेरे को बेसिकली यहाँ पे जो डेटाबेस में डेटा है उसको मेरे को शो शो करना है यूआई पे। तो टेबल हम मटीरियल यूआई की हेल्प से बना सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे टेबल कंपोनेंट एक होता है, ठीक है। टेबल कंपोनेंट की हेल्प से आप यहाँ पे मटीरियल यूआई में बहुत ईजिली टेबल बना सकते हो, ठीक है। वही सब है जो हम एच टी एम एल में हमारे पास टेबल टैग होता है, टी हेड होता है, टी बॉडी होती है, ठीक है, और वहाँ पे टी रो होता है और टी सेल होता है। ऐसे करके वहाँ पे हमारे पास कुछ टैग्स होते हैं। बिल्कुल सेम यहाँ पर है, बट बट यहाँ पे उन सभी टैग्स का रैपर है क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बाय डिफॉल्ट कुछ सी एस एस लगाई हुई है। तो सी एस एस ज़्यादा लगाने की हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। हमें यहाँ पे बस इन टैग्स का यहाँ पे इन कंपोनेंट्स का हमें यहाँ पे यूज़ करना है। टेबल है, टेबल बॉडी है, टेबल सेल है। टेबल कंटेनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टेबल कंटेनर हो होता है अगर आपको अपनी टेबल, जो आपका ये टेबल कंपोनेंट है इसको आपको अगर रैप करना है तो आप टेबल कंटेनर के साथ उसको रैप कर सकते हो। बाकी टी हेड और टी टी रो इनकी हमें ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी और आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे बस ये ऐसा कुछ करना है, ठीक है। तो सबसे तो सबसे पहले तो वापस आते हैं, यहाँ पर आया मैं और यहाँ पे आपको ऑल यूजर्स वाला जो आपका कंपोनेंट है यहाँ पर अब मेरे को काम करना है। सबसे पहले तो सर मेरे को यहाँ पे एक टेबल चाहिए, तो मैंने यहाँ पे एक टेबल टैग लिया, टेबल कंपोनेंट लिया, टेबल टैग नहीं बोलते इसको, टेबल कंपोनेंट बोलते हैं। टेबल कंपोनेंट के अंदर मेरे पास यहाँ पर एक टी हेड है, टेबल हेड है, ठीक है, जो कि यहाँ पे टेबल का जो हेडर होगा यहाँ पे वो बनेगा। ये मैंने यहाँ पे लिखा सपोज टेबल हेड, ठीक है। ऐसे ही हमारे पास होता है टेबल बॉडी, जो कि होगी यहाँ पे टेबल की बॉडी। ऐसी मेरे पास यहाँ पे टेबल बॉडी है। अब जो टेबल हेड है उसमें मेरे को एक रो चाहिए, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे होता है टेबल रो, तो आप टेबल रो का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो सर मैंने यहाँ पे लिखा टेबल Table row and perfect. Table row के अंदर अब मेरे को यहाँ पे सेल चाहिए, तो टेबल सेल का हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा सपोर्ट टेबल सेल। अब सबसे पहले सेल में मेरे को यहाँ पे चाहिए आईडी, ठीक है। सबसे पहले मेरे को यहाँ पे एक कॉलम चाहिए आईडी के नाम से, फिर नेम के नाम से user name, phone and email. Perfect है सर, बिल्कुल सही है। यहाँ पर मेरे को चाहिए नेम, ठीक है। नेम के बाद यहाँ पे मेरे को चाहिए suppose user name, and user name के बाद मेरे को यहाँ पे चाहिए ईमेल, एंड ईमेल के बाद मेरे को यहाँ पे चाहिए फ़ोन, ठीक है। चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा तो बिल्कुल सही चलेगा, बट एक सेकंड, यहाँ पे जितने भी मैंने कंपोनेंट्स यहाँ पे यूज़ किए उन सबको मेरे को यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो टेबल को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया, ठीक है। टेबल हेड को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया, फिर टेबल बॉडी का मैंने यहाँ पे यूज़ किया तो मैंने यहाँ पे उसको इंपोर्ट किया, टेबल रो का मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया और टेबल सेल को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया। एक सेकंड, मेरे को एक चीज़ चेक करनी है, टेबल रो टेबल सेल, ठीक है। कहाँ से आएगा? ये आएगा आपका जो पैकेज हमने मटेरियल यूआई के लिए इंस्टॉल किया था, जो कि था एम यू आई मटेरियल, बिल्कुल सही है। एक सेकंड देख चेक कर लेता हूँ कोई एरर तो नहीं है। <laughs> अब तक तो कोई एरर नहीं है। कंपाइल कर लेते हैं, वापस सेव किया मैंने, भाई सही चल रहा है। वापस आते हैं, ऑल यूजर्स मैंने क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखो मेरे पास जो टेबल के हेडर्स हैं वो बिल्कुल परफेक्ट हैं। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, मेरे को डेटाबेस में से डेटा निकालना है। ये जो यहाँ पे डेटा पड़ा हुआ है डेटाबेस में, अब मेरे को ये वाला डेटा निकालना है। तो मेरे को एक ए पी आई बनानी पड़ेगी सर। ए पी आई होगी मेरी यहाँ पे सपोज गेट यूजर्स के नाम से, क्योंकि मेरे को यूजर्स का जो डेटा है वो निकालना है। असिंक्रोनस रिक्वेस्ट होगी है, ठीक है, और सिंपल एक प्रॉपर गेट ए पी आई होगी, क्योंकि अब यहाँ पे मेरे को डेटाबेस में डेटा को स्टोर नहीं कराना, डेटाबेस में से डेटा को निकालना है, डेटाबेस में डेटा को निकालना है तो मतलब गेट ए पी आई, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को कुछ नहीं करना है, एक्सियोस की हेल्प से सीधा गेट फंक्शन को कॉल करना है। यहाँ पे हमने पोस्ट फंक्शन को कॉल कॉल किया था, यहाँ पे मैंने किया गेट फंक्शन को कॉल, और ये एक असिंक्रोनस रिक्वेस्ट है, एक प्रॉमिस को रिटर्न करेगा, तो मेरे को यहाँ पे अवेट लगाना पड़ेगा। अवेट चलता है असिंक फंक्शंस के अंदर, तो आपको यहाँ पे असिंक लगाना पड़ेगा। uh, बिल्कुल सही है। आपको यहाँ पे यू आर एल पास करना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ पे बैक टैग लगाया और मैंने यहाँ पे सपोज लिखा यू आर एल, बिल्कुल मस्त है। एंड अब यहाँ पे आपको एक एंड पॉइंट भी देना पड़ेगा, ठीक है, या एंड पॉइंट आप दे भी सकते हो या फिर नहीं भी दे सकते, मर्जी है, ठीक है, या दे देते हैं एंड पॉइंट। मैंने यहाँ पे लिखा ऑल, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एंड पॉइंट ऑल पे मैच होगा, वैसे यहाँ पे मैं एक सारा डेटा यहाँ से निकाल के ले आऊँगा, ठीक है। एंड सर इसको मेरे को ट्राई और कैच के अंदर डालना पड़ेगा, जैसा कि you know the drill already, ठीक है। ये एक एक्सटर्न ये एक ए पी आई है, तो यहाँ पे एक्सेप्शंस आने के चांसेस होते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे आ जाएगा सर आपका एरर वाइल कॉलिंग, अरे गेट यूजर्स ए पी आई, सही है सर, बिल्कुल मस्त है। और सुनाइए, बढ़िया। तो यहाँ से मैंने इसको ये किया, यहाँ पे मेरे को कुछ डेटा रिटर्न करेगा तो मेरे को यहाँ पे इसको रिटर्न करना पड़ेगा। मैंने यहाँ से इसको रिटर्न कर दिया। तो I hope ये चीज़ क्लियर हुई होगी यहाँ पे। एंड और तो कुछ नहीं करना, बस मस्त है बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पे गेट यूजर्स मैंने यहाँ से कॉल किया था, इसको मेरे को यहाँ से कॉपी कर लेना है, क्योंकि अब मेरे को गेट यूजर्स से यहाँ पर काम है। मेरे को यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा गेट यूजर्स को। कहाँ से आएगा सर? मेरे को एक फोल्डर बाहर जाना पड़ेगा और यहाँ पे एक फोल्डर होगा सर्विस के नाम से, इसके अंदर एक फाइल होगी ए पी आई के नाम से, इसके अंदर से आएगा।
परफेक्ट है। अब यहाँ पे मेरे को एक फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे अब एक चीज़ आती है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा कि मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मैं यहाँ पर आऊँ, जैसे ही मैं इस वाले कंपोनेंट पे आऊँ, मैं सपोज अभी के लिए मैं एड यूजर पे हूँ, एड यूजर से जैसे ही मैं यहाँ पे ऑल यूजर्स पे आया, मेरे को एकदम से डेटा को पॉपुलेट करना है। मैं चाहता हूँ कि जैसे ही ये वाला कंपोनेंट लोड हो ऑल यूजर्स वाला, वैसे ही यहाँ पे मैं मेरे पास सारा डेटा यहाँ पे शो हो जाए। तो यहाँ पे मेरे को क्या करना है, यहाँ पे मेरे को किसी बटन के क्लिक पे ए पी आई को कॉल नहीं करना। जैसे मैंने यहाँ पे बटन के क्लिक पे ऐड ए पी आई को कॉल किया था, वैसे मैं यहाँ पे नहीं चाहता कि मैं यहाँ पे बटन के क्लिक पे ए पी आई को कॉल करूँ। मैं चाहता हूँ कि जैसे ही यहाँ पर ऑल यूजर्स पे ऑल यूजर्स कंपोनेंट जैसे मेरा माउंट हो, जैसे ही all users component add user से जैसे मैं यहाँ पे ऑल यूजर्स पे आया, तो ऑल यूजर्स कंपोनेंट मेरा डॉम में माउंट हुआ, डॉम में माउंट होते ही वो ए पी आई कॉल हो जाए जिसका रिस्पॉन्स आए और यहाँ पे सारा डेटा मेरे को दिखना शुरू हो जाए। तो अब जो मेरे को ए पी आई कॉल करनी पड़ेगी वो करनी पड़ेगी कंपोनेंट did mount पे। आप React में लाइफ साइकिल मेथड्स होते हैं, I hope आपको पता होंगे, उसमें से एक मेथड होता है component did mount. Component did mount क्या करता है, कंपोनेंट did mount के अंदर आप जो भी लिखोगे वो तब एग्जीक्यूट होता है जब आपका कंपोनेंट माउंट होता है डॉम में। जैसे अगर सपोज मैंने यहाँ पे इसको रिलोड किया यहाँ पे, तो आपका ये वाला कंपोनेंट इस टाइम डॉम में माउंट हुआ है एंड डॉम में माउंट होते ही ए पी आई कॉल होनी चाहिए, तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं कंपोनेंट did mount का। बट कंपोनेंट did mount का यूज मैं तब करता अगर ये यहाँ पे मैं यूज कर रहा होता क्लास बेस्ड कंपोनेंट्स का, क्योंकि कंपोनेंट did mount एक लाइफ साइकिल मेथड है जो यूज होता है क्लास बेस्ड कंपोनेंट्स में। बट यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट्स का, तो फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट में कंपोनेंट did mount की एक रिप्लेसमेंट है और वो रिप्लेसमेंट है use effect. Use effect React के तीन लाइफ साइकिल हुक्स से मिलके बना हुआ है, component did mount, component did update and component will unmount. तो आपको पता होना चाहिए यूज इफेक्ट के बारे में, थोड़ा पढ़ लेना जिसको मतलब ज़्यादा आइडिया नहीं है। मैंने यहाँ पे यूज इफेक्ट को यहाँ से मैंने कॉल किया और यहाँ पे मैंने यूज इफेक्ट को इंपोर्ट किया, कहाँ से आएगा, React के अंदर से आएगा। तो यूज इफेक्ट यहाँ से मैंने इंपोर्ट किया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे यूज इफेक्ट को यहाँ पे बनाना है एंड यहाँ पे आप यूज इफेक्ट जो होता है वो दो आर्ग्यूमेंट ले लेता है। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो होता है वो कॉल बैक फंक्शन होता है एंड जो सेकंड आर्ग्यूमेंट होता है वो होता है कि आपको यूज इफेक्ट को कॉल कब करना है। मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ एम्प्टी एरे। अगर आप यूज इफेक्ट में एम्प्टी एरे पास करते हो तो आप ये जो कंडीशन यहाँ पे होती है कंपोनेंट did mount की कंडीशन होती है। यूज इफेक्ट इस टाइम पे आपका सिर्फ एक बार कॉल होगा जब आपका कंपोनेंट माउंट होगा, सही है। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, यहाँ पे मेरे को सब सबसे पहले तो एक फंक्शन बनाना है। तो मैंने यहाँ पे सपोज फंक्शन बनाया गेट ऑल यूजर्स के नाम से एंड इसके अंदर मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे ये कॉल करूँ गेट यूजर्स, जो मेरी ए पी आई है मैंने यहाँ पे इसका फंक्शन यहाँ पे कॉल कर दिया इस गेट ऑल यूजर्स के अंदर। अब इस गेट ऑल यूजर्स को मैं अब यहाँ पे कॉल कर सकता हूँ इसके अंदर। बट ये यहाँ पे बोल रहा है ब्रो आपने यहाँ पे अवेट का यूज़ किया बट आपने असिंक नहीं लगाया, तो आपको यहाँ पे असिंक लगाना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अवेट चलता है सिर्फ असिंक फंक्शंस के अंदर, तो I hope अब आपका भी बिल्कुल सही चल रहा होगा। तो यहाँ पे मैंने ये वाला ए पी आई को कॉल कर दिया जो कि है गेट यूजर्स ए पी आई। तो अब आप देखोगे जैसे यहाँ पे ये इस, इस कंपोनेंट को मैं लोड करूंगा, मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया एंड रिफ्रेश करते ही ए पी आई कॉल होगी। मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया, रिफ्रेश करती है आप देखो यहाँ पे ए पी आई कॉल हुई है, ठीक है। वो भले ही यहाँ पे फोर ज़ीरो फोर आया क्योंकि अब अभी ऐसा कोई यू आर एल यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता। तो अब ये जो एंड पॉइंट है ऑल, अब मेरे को यहाँ पे ये बनाना पड़ेगा। तो वापस आते हैं, तो यहाँ पे ए पी आई के थ्रू मैंने यहाँ पे ऑल जो मेरा एंड पॉइंट है मैंने यहाँ पे उसको कॉल किया। अब मेरे को यहाँ पे वापस आना है इंडेक्स डॉट जे एस में, ठीक है। यहाँ पे आप देखो यहाँ पे मैंने राउटिंग का यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ मैं, एंड अब मेरे को यहाँ पे एक और राउट बनाना है, ठीक है। और ये जो अपना राउट होगा यहाँ पे ऑल के नाम से होगा। तो यहाँ पे मैंने राउटर पे यहाँ पे लिखा, और जैसे ही यहाँ पे मैच होता है आपका ऑल से, तो यहाँ पे आपको गेट यूजर्स जो मेरी ए पी आई है यहाँ पे मैंने उसको कॉल किया। जो मेरा यहाँ पे कंट्रोलर फंक्शन है गेट यूजर्स, और मैंने यहाँ पर आया, मैं अब तक मैंने ये फंक्शन बनाया नहीं है, तो मेरे को यहाँ पे ये वाला फंक्शन मेरे को यहाँ पे बनाने पड़ेगा। मैंने यहाँ पे लिखा const all get users is equals to this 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 and this, ठीक है। यहाँ पे मेरे को ट्राई और कैच लगा लगाने हैं। अब मेरे को यहाँ पे क्या करना है, सिंपल मेरे को कुछ नहीं करना, बस डेटा को मेरे को वहाँ से निकालना है डेटाबेस में से। मैंने आपको क्या बोला था, मेरे पास यहाँ पे दो चीज़ें आती हैं, एक तो रिक्वेस्ट आता है, एक रिस्पॉन्स आता है। रिक्वेस्ट की मेरे को यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये गेट ए पी आई है, कोई बॉडी नहीं है, हेडर से मेरे को कुछ काम नहीं है, तो रिक्वेस्ट से मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा यहाँ पे। रिस्पॉन्स में मेरे को बस यहाँ पे डेटा भेजना है, बट कौन सा डेटा भेजना है तो वो मेरे को यहाँ पे निकालना पड़ेगा। कौन से कलेक्शन में से निकालना है। अब कलेक्शन अगर आप देखो तो मैंने यहाँ पे यूजर स्कीमा के अंदर यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है इसके अंदर, और ये यहाँ पे इसके अंदर यहाँ पे स्टोर हो रहा है, जो कि मैं यहाँ से यूजर के नाम से इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ यहाँ से, और मैंने यहाँ पे इसको यूजर के नाम से इंपोर्ट किया। तो अब मेरे को यूजर के नाम से इसको फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे यूजर डॉट फाइंड एक फंक्शन होता है जिसका आप यहाँ पे यूज कर, कर सकते हो, ठीक है। फाइंड होता है, फाइंड वन होता है अगर आपको एक डॉक्यूमेंट चाहिए तो फाइंड वन, अगर आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो फाइंड मैनी, ठीक है। फाइंड भी आप यूज कर सकते हो, फाइंड के अंदर से आप एक डॉक्यूमेंट भी निकाल सकते हो, मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स भी निकाल सकते हो। फाइंड के अंदर आप यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट के बेस में, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट के अंदर आप यहाँ पे अपनी कंडीशंस को मेंशन कर, कर सकते हो। जैसे आप कंडीशनली आप अगर डेटा निकालना चाहते हो, जैसे मैं चाहता हूँ कि नेम अगर मेरा पंकज के इक्वल है, ठीक है, तो ये वाला डेटा आ जाए। फिर अगर मेरा यूज़र नेम सपोज कुछ भी है यहाँ पे तो वो वाला डेटा आ जाए। तो आप यहाँ पे अपनी कंडीशंस को मेंशन कर सकते हो। बट अगर आपने इसको यहाँ पे एम्प्टी छोड़ा हुआ है, फाइंड को अगर आपने यहाँ पे एम्प्टी छोड़ा हुआ है, तो वो सारा डेटा निकाल लाएगा जितना भी डेटा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट के अंदर कंडीशंस भी मेंशन कर सकते हो। कंडीशन अगर आप मेंशन नहीं कर रहे तो वो सारा डेटा निकाल के लाएगा। एंड ये एक असिंक्रोनस रिक्वेस्ट है तो आपको यहाँ पे वेट लगाना पड़ेगा। अवेट के ऊपर आपको यहाँ पे फिर असिंक लगाना पड़ेगा एंड यहाँ से आपके सारे यूजर्स आ जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा suppose const and users is equals to this. इसके बाद अब मेरे को इसको फ्रंट एंड में भेजना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस और ये आपका टू हंड्रेड है क्योंकि मेरे को सारा डेटा मिल चुका है। जेसन के अंदर आप जो ये सारा डेटा है इसको भेज सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा सपोज यूजर्स। बाकी अगर सपोज कोई एरर आ गया, मैंने यहाँ पे लिखा suppose response dot status, error के केस में सपोज चार सौ चार, ठीक है, क्यों चार सौ चार मतलब not found, data मेरे को डेटाबेस में मिला ही नहीं है। तो मैंने यहाँ पे जेसन लिखा और जेसन के अंदर आप यहाँ पे लिख सकते हो मैसेज के अंदर कि, और यहाँ पे आ जाएगा आपका एरर डॉट मैसेज। परफेक्ट है, बिल्कुल मस्त है। तो अब यहाँ पे जो डेटा है वो निकल के आएगा। एक सेकेंड, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया एंड रिफ्रेश करने के बाद ये पेंडिंग स्टेट में मैंने कुछ गड़बड़ की है क्या? रिस्पॉन्स फेल हो गया, क्या हुआ? <laughs> अरे ब्रो एक सेकेंड दे दे दो मेरे को। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने यहाँ पे पोस्ट लिखा हुआ है, ये पोस्ट ए पी आई नहीं है, यहाँ पे गेट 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 ए पी आई है, सॉरी my bad. ठीक है, और यहाँ पे गेट यूजर्स को मेरे को यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। मैं बस सीधा चलाने में बिजी हूँ कि भाई जल्दी जल्दी चल जाए, काम अधूरा छोड़ा हुआ है मैंने <laughs> पर चलाना है मेरे को। <laughs> बढ़िया, ये राउटर क्यों इंपोर्ट हुआ हुआ है यहाँ से, इसको आप हटा सकते हो, इसकी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो अब चलना चाहिए, अब चला के देख, देखते हैं। तो यहाँ से इसको मैंने रिफ्रेश किया, यहाँ से इसको, एंड आप देखो यहाँ पे A P I two hundred and जो सारा डेटा है वो यहाँ पे आना चाहिए। आप यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे इस टाइम पे डेटाबेस में दो डॉक्यूमेंट्स हैं, दोनों डॉक्यूमेंट्स मेरे यहाँ पे आ चुके हैं बिल्कुल परफेक्टली। ठीक है, अब यहाँ पे मेरे को क्या क्या करना है, यहाँ से मेरे को डेटा को उठाना है। डेटा जो है मेरा वो यहाँ पर आ चुका है, जो ऑल यूजर्स है। एंड यहाँ पे मेरे को अगर मैं आपको अगर रिस्पॉन्स यहाँ पे दिखाऊँ तो रिस्पॉन्स के अंदर मेरे पास यहाँ पे सारा डेटा आएगा। तो कंसोल डॉट लॉग कर करके मैं आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स दिखाना चाहता हूँ। ठीक है, एंड इसको मैंने यहाँ पे रिफ्रेश किया तो सारा ए पी आई यहाँ पे फिर से कॉल हो गई। ए पी आई कॉल हुई तो मेरे पास यहाँ पे रिस्पॉन्स आया। रिस्पॉन्स में अगर आप एक चीज़ देखो तो यहाँ पे मेरे पास काफ़ी कुछ आया है। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास जो है काफ़ी कुछ आया है। एक्सियोस के यूज़ करने का ये फ़ायदा होता है, एक्सियोस क्या करता है, ये आपको बाकी इन्फॉर्मेशन भी देता है। ये आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स हेडर्स भी देगा। ये मेरे रिस्पॉन्स हेडर्स हैं, ये मेरे रिक्वेस्ट हेडर्स हैं कि रिक्वेस्ट में किस टाइप की थी ये वो भी देगा। इसने मेरे को यहाँ पे स्टेटस भी दिया है, स्टेटस टेक्स्ट भी दिया है, कॉन्फ़िगरेशंस भी दिए हैं, और जो अपना सारा डेटा है जो रिस्पॉन्स में आया है वो इस डेटा के अंदर है। आप यहाँ पे देखो डे, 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 डेटा यहाँ पे एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है और इस एरे ऑफ ऑब्जेक्ट में मेरे पास यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स हैं जिसमें मेरे पास सारा डेटा पड़ा हुआ है। तो डेटा की जो है उसके अंदर मेरे पास सारा डेटा है। तो एक्चुअल में जो डेटा है मेरा वो रिस्पॉन्स डॉट डेटा के अंदर है। तो चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ, रिफ्रेश करूँ तो अब मेरे पास यहाँ पे सिर्फ एरे ऑफ ऑब्जेक्ट आएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो। पर ठीक है, ये तो तो I hope ये चीज़ क्लियर हुई होगी। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है कि जो सारा डेटा मेरे पास आया है उसको मेरे को एक कहीं पे स्टोर करवाना है। तो हम यहाँ पे इस केस में यूज़ कर सकते हैं यूज इफेक्ट का, यूज स्टेट का, सॉरी, ठीक है, यूज यूज इफेक्ट बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे यूज स्टेट का मैंने यहाँ पे यूज़ किया और मेरे पास एक स्टेट बनानी पड़ेगी मेरे को यूजर्स के नाम से, और यहाँ पे आ गया set user is equals to use state. इसकी इनिशियल वैल्यू क्या होगी, आप यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे एक एरे आ रहा है। ठीक है, तो इसकी इनिशियल वैल्यू मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे एरे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो यहाँ पे मेरे पास एक एरे आएगा। अब यहाँ पे इसके अंदर अब मेरे को यहाँ पे इसको स्टोर करवाना है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो सेट यूजर्स, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा रिस्पॉन्स डॉट डेटा।
परफेक्ट है, इसको हटाते हैं यहाँ से, बिल्कुल मस्त है। तो अब जो ए पी आई का रिस्पॉन्स आया है उसका जो सारा डेटा है वो मेरे पास इस वाले स्टेट के अंदर यहाँ पे आके स्टोर हो चुका है, जो कि है यहाँ पे यूजर स्टेट। तो I hope ये चीज़ क्लियर हुई होगी। अब मेरे को यहाँ पे इस यूजर जो है इसको यहाँ पे लूप करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो, आप आप यहाँ पे सबसे पहले तो ये एक जावास्क्रिप्ट एक्सप्रेशन है, तो आपको यहाँ पे एक ये लगाना पड़ेगा और फिर आप यहाँ पे मैप फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मैप फंक्शन का यूज़ किया, मैंने यहाँ पे यूज़र को निकाला एंड बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को डालना पड़ेगा table row, and table row के अंदर अब यहाँ पे मेरे को यूज़ करना पड़ेगा टेबल सेल का। तो टेबल सेल का मैंने यहाँ पे यूज़ किया और जो डेटा आएगा वो यूज़र के अंदर से आएगा, तो I D जो आएगी वो यूज़र अंडरस्कोर I D के नाम से आएगी, ठीक है। तो इसके अंदर से मेरे पास यहाँ पे I D आएगी, दिखा चलाऊँ अगर मैं तो आप यहाँ पे देखो जीरो और वन यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। ऐसे ही मैं मेरे को यहाँ पे नेम निकालना है, तो टेबल सेल नेम जो आएगा वो यूज़र डॉट नेम के नाम से है, क्योंकि मेरे पास जो ऑब्जेक्ट है वो यूज़र के नाम से है, उसके अंदर जो फील्ड है वो नेम के नाम से। तो यहाँ पे मेरे पास नेम आएगा, चला के अगर मैं आप, आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो यहाँ पे नेम आना चाहिए। आप यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे नेम आ चुका है, बिल्कुल मस्त है। सभी वैल्यूज अपनी यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा टेबल सेल और जो नेक्स्ट वैल्यू है मेरी वो है टेबल डॉट यूज़र नेम, ठीक है। और यहाँ पे लिखते हैं सपोज टेबल और सेल मैंने यहाँ पर लिखा, और यहाँ पे जो मेरी नेक्स्ट वैल्यू है वो है यूज़र नेम के बाद मेरी यहाँ पे जो वैल्यू है वो है ईमेल के नाम से, बिल्कुल मस्त है। इसके बाद जो मेरी यहाँ पे लास्ट वैल्यू है वो है फ़ोन के नाम से, तो टेबल सेल यहाँ पे आ जाएगा यूज़र डॉट फ़ोन। चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ बिल्कुल मस्त चलेगा। आप यहाँ पे देखो बिल्कुल पर, परफेक्ट चल रहा है। सी एस एस मेरे को अभी हैंडल करनी है वो मैं कर लूँगा, बट आप यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे सारा डेटा आ चुका है। ऐड यूज़र पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, मैं यहाँ पे एक नई एंट्री अगर डाल डालूंगा तो वो भी यहाँ पर आएगा इसके अंदर। मैंने सपोज यहाँ पे गया मैं और यहाँ पे सपोज मैं डाल रहा हूँ आयुष्मान खुराना, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा suppose Ayushman Ayushman at the rate Gmail dot com और यहाँ पे आगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। मैंने यहाँ पे इस पर क्लिक किया। एक और चीज़ है, जैसे मैं यहाँ पे ऐड यूज़र पे क्लिक करता हूँ तो जो सारा डेटा है, जो जो मेरा कोड ऑफ एग्जीक्यूशन है, जो स्क्रीन है ऐड यूज़र पे क्लिक करते ही वो ऑल यूज़र्स खुलना चाहिए। तो ऑल यूज़र्स अभी अगर मैं मैनुअली खोल के दिखाऊँ तो आप आयुष्मान खुराना देखो यहाँ पर आ चुका है, ऑटो इंक्रीमेंट ये हो रहा है, बट ऐड यूज़र के क्लिक पे, यहाँ पे इस बटन के क्लिक पे ये मेरा सीधा मेरे को ट्रांसफर करना चाहिए इसको ऑल यूजर्स पे, बट ये अभी ऐसा कर नहीं रहा <laughs> तो वो देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे वापस जाना है, ऐड यूजर यूजर पे आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे अब अगर ए पी आई कॉल होती है, डेटा सेव होता है, तो उसके बाद मेरे को ऑल यूजर्स पे जाना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा रिएक्ट राउटर डॉम का। हमारे पास यहाँ पे एक पैकेज होता है जो कि होता है यूज नेविगेट।
यूज़ नेविगेट की हेल्प से आप बटन के क्लिक पे, मतलब किसी के भी क्लिक पे आप अगर कहीं पे और जाना चाहते हो तो आप वहाँ पे जा सकते हो। तो ये कहाँ से आएगा, ये आएगा आपका रिएक्ट राउटर डॉम के अंदर से, ठीक है। यूज़ नेविगेट का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। एंड फिर आपको यहाँ पे नीचे आना है, यूज़ नेविगेट को आपको यहाँ पे इनिशियलाइज कराना है। तो मैंने यहाँ पे नेविगेट लिखा is equals to use navigate, ठीक है। अब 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 मैं नेविगेट की हेल्प से जो भी अपने राउट है उसको यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा सपोज नेविगेट, और कहाँ पे जाना है मेरे को, सर मेरे को जाना है ऑल पे, क्यों जो मेरा राउट है वो मैंने यहाँ पे ऑल के नाम से है। मैंने नेविगेट में यहाँ पे ऑल डाला, चला के अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँ, मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया। रिफ्रेश करने के बाद मैंने यहाँ पे लिखा सपोज नवाजुद्दीन, ठीक है, Nawaz and Nawaz Siddiqui at the rate Gmail dot com and एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। एंड अब आप देखना जैसे ही मैं यहाँ पे ऐड यूज़र पे क्लिक करूँगा तो ऐड यूज़र पे क्लिक करते ही ये डेटा यहाँ पे डेटाबेस में सेव होगा, बट ये मेरे को ट्रांसफर कर देगा ऑल यूज़र्स पे। तो मैंने यहाँ पे इस पे क्लिक किया, डेटा डेटाबेस में सेव हुआ एंड यहाँ पे आप देखो मेरे पास यहाँ पे जो नई एंट्री थी वो यहाँ पे आ चुकी है एंड मैं यहाँ पे आ चुका हूँ ऑल यूज़र्स पे। तो ये तो बिल्कुल ठीक चल रहा है। अब मेरे को कुछ सी एस एस इसकी यहाँ पे हैंडल करनी है। तो सबसे पहले तो वापस आते हैं <laughs> ऑल यूजर्स में यहाँ पे आया। सी एस एस को हैंडल करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ स्टाइल्ड कंपोनेंट्स का। स्टाइल्ड मैंने यहाँ यहाँ पर लिखा एंड सबसे पहले मेरे को यहाँ पे जो टेबल की सी एस एस है उसको हैंडल करना है। मतलब अभी क्या हो रहा है, ये फुल स्क्रीन पे आ रहा है, मेरे को इसको फुल स्क्रीन पे नहीं चाहिए, ये बहुत बुरा लग रहा है मेरे को, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज स्टाइल्ड टेबल के नाम से और is equals to styled, और यहाँ पे इसके अंदर मैंने टेबल पास किया क्योंकि टेबल के ऊपर मेरे को यहाँ पे सी एस एस इसकी चेंज करनी है। नीचे आया मैं यहाँ पे, बिल्कुल मस्त है। ऊपर चलते हैं यहाँ पर, बढ़िया। अब यहाँ पे सबसे पहले तो मेरे को विथ चेंज करनी है। विथ में डाल रहा हूँ सपोज नाइन्टी परसेंट, ठीक है, कि वो हंड्रेड परसेंट ना रहे, भले ही वो नाइन्टी परसेंट हो जाए, बट हंड्रेड परसेंट नहीं चाहिए मेरे को, ठीक है। <laughs> स्टाइल टेबल मैंने यहाँ पे डाला एंड अब नीचे आते हैं एंड यहाँ पे मैंने लिखा स्टाइल टेबल, मस्त है। तो अब यहाँ आप देखो ये हंड्रेड नाइन्टी परसेंट यहाँ पे हो चुका है, बट इसको सेंटर अलाइन करना है मेरे को, तो वही काम करना है। मार्जिन मार्जिन मेरे को यहाँ पे ऑटो कर देना है, मार्जिन ऑटो इसको सेंटर अलाइन कर देगा। आप यहाँ पे देखो सेंटर अलाइन इसने किया है, बट ऊपर से मेरे को थोड़ा सा स्पेस चाहिए, तो ऊपर से आप स्पेस डालने के लिए यहाँ पे डाल डाल सकते हो सपोज फिफ्टी पिक्सल्स, ठीक है। और राइट से ऑटो, बॉटम से कितना चाहिए, बॉटम से जीरो एंड लेफ्ट से auto, A U T O, perfect. थोड़ा सा नीचे होना चाहिए कुछ इस तरह, बढ़िया, ये तो मस्त है, ठीक है। अब जो ये हेडर है ना, मेरे को यहाँ पे इसको चेंज चेंज करना है, मतलब टेबल रो को चेंज कर लेते हैं इससे अच्छा, ये टेबल हेडर को चेंज करें। आ, नहीं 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 नहीं, टेबल सेल को मेरे को यहाँ पे चेंज करना है, ये टेबल रो में भी डाल देंगे तो भी हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे को यहाँ पे क्या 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 करना है, मेरे को यहाँ पे टी हेड सपोज मैं यहाँ पे ले, ले रहा हूँ इसको, और मेरे को जो टेबल रो के जो सी एस एस है उसको मेरे को यहाँ पे चेंज चेंज करना है, ठीक है। मेरे को यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर है उसको चेंज करना है, तो बैकग्राउंड में यहाँ पे डा, डाल रहा हूँ ब्लैक कलर, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार अगर आप यहाँ पे जीरो लिख दोगे तो ब्लैक ब्लैक कलर आ, आ जाएगा आपको यहाँ पे। उसके बाद क्या करना है, टेबल रो को आपको यहाँ पे इससे रिप्लेस करना है टी हेड से, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक कलर होना चाहिए, ब्लैक कलर हो चुका है बट वो दिख नहीं रहा, तो इसके लिए आपको यहाँ पे इसके कलर कलर, कलर को यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो कलर में मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे triple F, triple F white colour होता है तो यहाँ पे व्हाइट आना चाहिए, बट व्हाइट आया नहीं है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि मैंने पेरेंट के ऊपर व्हाइट कलर लगाया, जो मैंने व्हाइट कलर लगाया वो टी हेड के ऊपर लगाया, बट जो डेटा है वो टेबल सेल के अंदर पड़ा हुआ है। तो मेरे को जो टेबल सेल है उसको यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा एंड ग्रेटर देन, एंड जो टेबल सेल है वो एक्चुअल में टी एच है, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे इसको खोल के दिखाऊँ, ये <laughs> इंटरनली यहाँ पे टी एच है। आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे टी एच यूज हो रहा है। मेरे को यहाँ पे टी एच के कलर को यहाँ पे वाइट करना है ब्रो, बढ़िया। तो यहाँ पे मैं आया और यहाँ पे मैंने कलर डाला ट्रिपल एफ, तो ये चलना चाहिए। आप यहाँ पे देखो बिल्कुल सही चल रहा है। फॉन्ट साइज थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं, फॉन्ट साइज सर बहुत छोटा दिख रहा है, वो ट्वेंटी पिक्सल हम यहाँ पे डाल देंगे, ट्वेंटी पिक्सल काफ़ी बड़ा है तो मस्त दिखेगा, बिल्कुल मस्त है। सेम काम मेरे को यहाँ पे भी करना है, तो इसके लिए भी आप टेबल टेबल रो में ही डाल दो, मस्त है, ठीक है, टेबल रो में हो जाएगा। टी बॉडी में यहाँ पे ले रहा हूँ क्योंकि बॉडी आप यहाँ पे अभी देखो तो इसका फॉन्ट साइज काफ़ी बड़ा हो गया, एंड जो बॉडी के जो यहाँ पे टेक्स्ट है इसका फॉन्ट साइज काफ़ी छोटा है, तो इसको मेरे को यहाँ पे चेंज करना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा सपोज टेबल रो एंड ये यहाँ पे मैंने लिखा, एंड अब मेरे को जो टी डी है उसको हैंडल करना है। जैसे यहाँ पे टी एच होता है ना हेडर में, तो बॉडी में होता है T D. H T M L के सिंटेक्स है, आपको शायद पता होना चाहिए आपको, ठीक है। यहाँ पे मैंने डाला सपोज ट्वेंटी पिक्सल्स एंड यहाँ पे टी बॉडी को मैंने यहाँ से कॉपी किया और टेबल रो से मेरे को इसको रिप्लेस करना है। टेबल रो की जगह मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ टी बॉडी। मस्त है, चला के अगर दिखाऊँ तो बिल्कुल मस्त चल रहा है। तो अपने जो दो कॉन्सेप्ट हैं, ऐड यूजर ऑल यूजर्स, दोनों बन के बिल्कुल रेड रेडी हैं। अब मेरे को यहाँ पे क्या काम करना है, मेरे को यहाँ पे एक और कॉलम बनाना है जिसपे लिखा होगा, और उस कॉलम के अंदर मेरे को यहाँ पे दो चीज़ें डालनी है, एक तो होगा एडिट, एक होगा डिलीट, बटन डालने हैं बेसिकली। तो एक कॉलम मैंने यहाँ पे बनाया, आप यहाँ पे देखो थोड़ा सा स्पेस आ चुका है, बट एक्चुअल में टेबल और सेल, ठीक है, दो बटन अब मेरे को यहाँ पे लगाने पड़ेंगे। तो बटन लगाने के लिए आप यहाँ पे यूज यूज कर सकते हो बटन कंपोनेंट का। तो बटन कंपोनेंट क्या का मैंने यहाँ पे ये बनाया, और अब मेरे को जो दो बटन चाहिए उसमें सबसे पहला जो बटन होगा वो होगा अपना एडिट के नाम से, एडिट या आइकन लें या टेक्स्ट लें, आ, चलो टेक्स्ट ले लेते हैं, ठीक है। आइकन भी ले ले सकते हो, एडिट आइकन और डिलीट आइकन, बट कोई बात नहीं, ठीक है। ये एरर दे रहा है, इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ से मैंने बटन को इंपोर्ट किया। तो चलाते हैं, तो एडिट और डिलीट बटन यहाँ पर आ चुके हैं, बिल्कुल मस्त, ठीक है। नीचे आते हैं एंड इसके कलर को मेरे को यहाँ पे चेंज करना है। सबसे पहले तो वेरिएंट मेरे को यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। वेरिएंट मैं चाहता हूँ कंटेंट, और सेम चीज़ मेरे को यहाँ पे इसके अंदर भी चाहिए, पेस्ट किया मैंने तो कंटेंट आएगा, बट कलर मेरे को ये नहीं चाहिए, कलर मेरे को दोनों में डिफरेंट चाहिए, तो एक का चेंज कर देते हैं, ठीक है। एक का ब्लू रखते हैं और एक का कुछ और कर देते हैं, ठीक है। तो इसका कलर यहाँ पे प्राइमरी बाय डिफॉल्ट ब्लू होता है, इसका कलर मैं कर रहा हूँ यहाँ पे सेकेंडरी, ठीक है। तो एक का कलर यहाँ पे चेंज होना चाहिए, एक का कलर यहाँ पे चेंज चेंज हो चुका है, तो ठीक है। तो एक एक लाइन में आ, आने चाहिए। आप यहाँ पे देखो एक लाइन में है, बट दोनों के बीच में स्पेस नहीं है। <laughs> तो आप यहाँ पे एक स्टाइल टैग का यूज़ कर सकते हो। स्टाइल टैग के अंदर आप यहाँ पे डाल सकते हो मार्जिन लेफ्ट, मार्जिन लेफ्ट नहीं मार्जिन राइट, कितना दें, टेन पिक्सल देते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि जब जब आप यहाँ पे यूज़ करते हो स्टाइल टैग का, तो स्टाइल टैग हम हमेशा यहाँ पे दो कर्ली ब्रेस के अंदर आता है। दूसरी चीज़, जो आप यहाँ पे सी एस एस डालते हो स्टाइल टैग के साथ, ये कैमल केस होती है, अनलाइक स्टाइल्ड कॉम्पोनेंट जहाँ पे आप लोअर केस और हाइफन बेस्ड होता है ये, ठीक है। बट यहाँ पे जो स्टाइल टैग के अंदर जो सी एस एस होती है वो कैमल केस होती है। दूसरी चीज़, यहाँ पे मैंने टेन पिक्सल लिखा, पी एक्स लिखना कंपलसरी नहीं है, वो बाय डिफॉल्ट उठा लेता है पिक्सल, ठीक है। तो आप टेन भी लिखोगे तो भी चलेगा। आप यहाँ पे देखो दोनों के बीच में यहाँ पे स्पेस आ चुका है। तो यहाँ पे हम अपनी CRUD application के दो ऑपरेशंस देख चुके हैं। पहला था क्रिएट, जो जहाँ पर हमने अपने यूजर को यहाँ पे क्रिएट किया था। सेकंड था यहाँ पे जो कि था रीड। तो क्रिएट और रीड रीड ऑपरेशन हम यहाँ पे देख देख चुके हैं। एडिट और डिलीट बचता है, ठीक है। तो उन दोनों के लिए हम यहाँ पे दो बटन बना चुके हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज do subscribe, वो जो लाल बटन है उसको दबा देना, ठीक है। अगर ऑलरेडी दबाया हुआ है, वो लाल नहीं वो सफेद है, तो दोबारा मत दबाना, ठीक है। <laughs> अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो please do like this video, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे मेरे को एडिट के क्लिक पे एक नई स्क्रीन खुलनी चाहिए। जैसे ही मैं यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक करूंगा तो एक नई स्क्रीन खुलनी चाहिए, जो कि कुछ ऐसी यहाँ पे स्क्रीन होगी और उस पर जो इन्फॉर्मेशन है यूजर की वो ऑलरेडी फिलअप होके आनी चाहिए। तो सब सबसे पहले मेरे को यहाँ पे क्या काम करना है, मेरे को यहाँ पे जो अपना फ्रेम बनाना है, मेरे को यहाँ पे एक और यहाँ पे मेरे को कंपोनेंट बनाना पड़ेगा जो कि होगा एडिट यूजर के नाम से, ठीक है। एडिट यूजर के नाम से मेरे को यहाँ पे एक फ्रेम बना, जो अपना कंपोनेंट है वो बनाना है। Edit user dot J S X लिखना है, के एस एक्स नहीं, तो मैंने यहाँ पे जे एस एक्स लिखा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया ये वाला फ्रेम काफ़ी सिमिलर होगा अपने इस वाले फ्रेम से, तो मेरे को यहाँ पे एड यूज़र वाला जो अपना फ्रेम है इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है और यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे लाके पेस्ट कर दिया। जहाँ जहाँ पे भी ऐड लिखा है वहाँ पर आपको एडिट लिखना है। मैंने यहाँ पे बटन के नेम को मैंने यहाँ पे एडिट किया, कंपोनेंट के नेम को मैंने यहाँ पे एडिट किया और यहाँ पे जो ये है इसको मैंने यहाँ पे एडिट यूज़र किया। तो ये तो सर बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को क्या काम करना है कि बटन के क्लिक पे जैसे ही मेरा वहाँ पे आ, वो वाला बटन क्लिक होगा, कौन सा बटन क्लिक होगा, जैसे यहाँ पे इस बटन पे क्लिक होगा ना, एडिट बटन पे, तो ये नेविगेट करना चाहिए उस एडिट वाले स्क्रीन पे। तो इस केस में अब यहाँ पे मेरे को सबसे पहले तो एक, आप यहाँ पे यूज नेविगेट का भी यूज यूज, यूज कर सकते हो, एक ही बात है। मैं यहाँ पे एक कंपोनेंट का यूज कर रहा हूँ जो कि होता है लिंक कंपोनेंट। कहाँ से आता है ये आएगा आपका यहाँ पे React राउट राउटर डॉम के अंदर से। तो यहाँ से मैंने इसको आ, इसको लिंक कंपोनेंट को यहाँ से इंपोर्ट किया। अब मैं यहाँ पे बटन को ट्रीट करूंगा एज अ कंपोनेंट, ठीक है, एज अ लिंक कंपोनेंट मैं यहाँ पे ये जो बटन है इसको यहाँ पे ट्रीट कर, करूंगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा आ, क्या लिखा मैंने यहाँ पे, component is equals to link, ठीक है। ये ये जो यहाँ पे बटन कंपोनेंट है ये यहाँ पे एज अ लिंक कंपोनेंट है, क्योंकि अब मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ राउटिंग का, और एंड राउटिंग आप बटन के साथ यूज नहीं कर सकते, तो आपको इसको एक लिंक, आपको इसको एक राउटर कंपोनेंट बनाना पड़ता है। तो वो हमने यहाँ पे कर दिया component is equals to link करके। उसके बाद आप यहाँ पे सीधा टू लिख सकते हो, एंड टू की हेल्प से आप यहाँ पे जो आपका एडिट वाला है, राउ एडिट वाला आपका राउट है, आप यहाँ पे सिंपल यहाँ पे उसको एडिट वाले राउट पर राउट कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर अभी एक इशू है। इशू यहाँ पर ये है कि मेरे पास यहाँ पे कोई राउट नहीं है जो एडिट के नाम से हो। मैंने यहाँ पे ऐप डॉट जे एस में यहाँ पे गया, आप यहाँ पे देखो मेरे पास कोई राउट ही नहीं है। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे एक राउट बनाना पड़ेगा, पाथ is equals to, और यहाँ पे एडिट के नाम से मैं सपोज मैंने यहाँ पे ये वाला पाथ बनाया, ठीक है, और आपका आपका यहाँ पे आ, आ जाएगा फिर एलिमेंट, और एलिमेंट में यहाँ पे मेरे को डालना है एडिट यूज़र, वो ऊपर उसने इंपोर्ट भी कर दिया अपने आप, बिल्कुल ठीक है, एंड ये बिल्कुल मस्त है। तो सबसे पहले तो इसको यहाँ से कट करना है मेरे को, क्योंकि सारे कंपोनेंट इंपोर्ट जो है मेरे वो यहाँ पर है, बिल्कुल परफेक्ट। तो एडिट यूज़र मैंने यहाँ से सपोज इंपोर्ट किया एंड यहाँ पर ही एडिट हो गया। एक और चीज़ है, अब मेरे को एक पर्टिकुलर यूज़र को यहाँ पे एडिट करना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे आपको ऑल यूज़र पे जाके दिखाऊँ तो जैसे मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करूँगा ना, तो सिर्फ यही वाला यूज़र मेरे को एडिट करना है, फर्स्ट वाला, बाकी तीनों को मेरे को यहाँ पे छूना भी नहीं है। तो मेरे को इस यूज़र की एक पर्टिकुलर आईडी चाहिए होगी, क्यों क्योंकि मेरे को इस वाले यूज़र को यूनिकली आइडेंटिफाई करना है, जिस भी यूज़र को मेरे को एडिट करना है। तो यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए मेरे पास यहाँ पे आईडी है जो कि यूनिक फील्ड है, तो इस आईडी को मैं पास करूँगा यहाँ पे पैरम्स में। तो यहाँ पे जो आईडी होगी उसके लिए मेरे को यहाँ पे एक कॉलन आईडी करके यहाँ पे एक फील्ड चाहिए होगी। ये जो कॉलन आईडी है ये यहाँ पे एक वेरिएबल होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे कॉलन आईडी डाल डाली। अब जो कॉलन आईडी है वो मैं यहाँ से पास कर सकता हूँ इस टू कॉम्पोनेंट के अंदर से। मेरे पास यहाँ पे जो एक कॉम्पोनेंट है टू के नाम से, इसके अंदर से अब मैं यहाँ पे वाली आईडी पास कर सकता हूँ। कैसे पास करनी है मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले तो जो मेरा जो वहाँ पे वो है, मैंने यहाँ पे बैकटिक लगाए, जो मेरा जो राउट है वो एडिट के नाम से है, और फिर एडिट के बाद यहाँ पे मैंने कॉलन आईडी लिखा हुआ है। कॉलन आईडी यहाँ पे एक वेरिएबल है, तो आप यहाँ पे जो यूजर की आईडी आप यहाँ पे वो पास कर सकते हो। यूजर की आईडी है यूजर के अंदर और अंडरस्कोर आईडी के नाम से।
आप अगर इतना लिखोगे ना बिल्कुल परफेक्ट चलेगा, बिल्कुल परफेक्ट, ठीक है। एंड अगर मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ, मैंने यहाँ पे सपोज इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, मैंने यहाँ पे एडिट पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे एडिट यूजर वाला जो मेरा यहाँ पे कंपोनेंट है वो खुल गया। राउटिंग में यहाँ पे एडिट आया है और पैरम में यहाँ पे जीरो आया है, क्योंकि इस वाले यूजर की जो आईडी थी, इस वाले यूजर की जो आईडी थी वो जीरो थी, तो यहाँ पे जीरो आया। मैं सपोज यहाँ पे इस पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखो एडिट के बाद यहाँ पे टू आया, जो कि इस वाले यूजर की आईडी है, ठीक है। यहाँ पे ये एडिट हो गया। अब यहाँ पे मेरे को वापस जाना है अपने एडिट यूजर पे। सबसे पहले तो आप यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि यहाँ पे एड यूजर लिखा हुआ है, इसको एडिट करना है मेरे को <laughs> ताकि यहाँ पे एडिट आ जाए, ताकि आपको लगे कि हाँ ये एडिट कंपोनेंट ही है, ठीक है। <laughs> अब यहाँ पे मेरे को क्या काम करना है कि जो एडिट यूजर में मेरे को डेटा ऑलरेडी फिलअप करके लाना है, ठीक है। मतलब डेटा यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप होके आना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करूंगा ना, जैसे यहाँ पे ये वाला कंपोनेंट लोड होगा तो डेटा यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप होकर आना चाहिए, कुछ जैसा कि हमने यहाँ पे ऑल यूजर्स वाले में किया था। जैसे मैंने यहाँ पे इस पर क्लिक किया तो जो ऑलरेडी फिल्ड डेटा है वो यहाँ पे आना चाहिए ऑलरेडी फिलअप होके, क्योंकि जिस डेटा को आप अपडेट कर रहे हो आपको पता होना चाहिए कि आपने पहले क्या डाला था और और आप अब क्या डाल रहे हो, ताकि आप जो पहले आपने डाला था आप उसको अपडेट कर सको। तो मेरे को यहाँ पे क्या करना है, मेरे को यहाँ पे डेटा सारा फिलअप करके ला लाना है। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे एक ए पी आई कॉल करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे यूज स्टेट के बाद एक यूज इफेक्ट भी बनाना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे यूज इफेक्ट लिखा, ठीक है। और यहाँ पे यूज नेविगेट के बाद मेरे को यहाँ पे यूज इफेक्ट डालना पड़ेगा। यूज इफेक्ट मेरे को कब कॉल करना है, एक, एक, एक ही बार कॉल करना है कॉम्पोनेंट did mount पे, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ ये डाला, सही है। अब यहाँ पे मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ जो कि होगा लोड यूजर डिटेल्स के नाम से, सही है। लोड यूजर डिटेल्स के नाम से मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बनाया और ये वाला फंक्शन बना लेते हैं, load user details is equals to this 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 and this, perfect. अब यहाँ पे मैंने लिखा सपोज कॉन्स्ट रिस्पॉन्स और यहाँ पे मेरे को एक ए पी आई को कॉल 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 करना है, तो मैंने यहाँ पे अवेट लगाया और मैंने सपोज यहाँ पे जो ए पी आई है उसको कॉल किया जो कि है गेट यूजर, और मेरे को यहाँ पे I D पास करनी पड़ेगी क्योंकि अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, एक पर्टिकुलर यूजर को मेरे को यहाँ पे निकालना है based on that particular I D of that user. मैंने यहाँ पे गेट यूजर का मैंने यहाँ पे यूज किया। अब इस ए पी आई को मेरे को बनाना पड़ेगा। सबसे पहले तो यहाँ पे लगा लेते हैं असिंक, ठीक है। गेट यूजर्स नहीं है, गेट यूजर है, क्योंकि एक सिंगल यूजर को मेरे को यहाँ से निकालना है, ठीक है। इसको मेरे को इंपोर्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले तो इसको A P I dot J S में यहाँ पे बना लेते हैं। तो यहाँ पे ये एक्चुअल में एक सिंगल यूज यूजर है, मैंने यहाँ पे लिखा get user is equals to async and this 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 and this and try and catch and error, मस्त हो गया। कंसोल डॉट लॉग और एरर वाइल कॉलिंग, Get user A P I, user का you capital and A P O नहीं ए पी आई, मस्त है, ठीक है। और एरर को यहाँ पे प्रिंट भी करवा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ए पी आई बना ली, इसको मेरे को यहाँ पे इंपोर्ट करना है एडिट यूजर के अंदर। तो यहाँ पे गेट यूजर्स नहीं है सर, यहाँ पे है आपका गेट यूजर, परफेक्ट है। तो बिल्कुल मस्त है ये तो यहाँ पे। और अब मेरे को यहाँ पे ए पी आई मैंने बना बना लिया है यहाँ पे। अब इस ए पी आई को मेरे को यहाँ पे कॉल भी तो करना है <laughs> अभी ए पी आई बनी नहीं है एक्चुअल में। तो सबसे पहले तो पीछे से मैं I D पास कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे I D लिखा, ठीक है। रिटर्न करना है मेरे को और अवेट लगाना है एक्सियोस की हेल्प से। एक गेट ए पी आई कॉल होगी क्योंकि मेरे को डेटाबेस में से डेटा को फाइंड करना है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने लिखा सपोज यू आर एल और यूज़र, सिंगल यूज़र को मेरे को फाइंड करना है बेस्ड ऑन यूज़र्स I D, ठीक है, बेस्ड ऑन यूजर्स I D. या फिर आप यहाँ पे एक काम कर सकते हो, एक काम कर सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे यूजर्स ना लिख के, ठीक है, मैं यहाँ पे सीधा I D लिख देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा I D, ठीक है। यहाँ पे यू आर एल आया और यू आर एल की एक पर्टिकुलर I D I और मैंने यहाँ पे इसको कॉल कर दिया, परफेक्ट है। तो I think ये बिल्कुल सही चलना चाहिए। ये क्या बोल रहा है, I D is not defined, ठीक है। आ, एक सेकेंड, एडिट यूजर के अंदर मैं यहाँ मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे I D को पास कर रहा हूँ, बट इसको ये तो पता ही नहीं आई I D क्या चीज़ है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि मेरे को I D को निकालना पड़ेगा यहाँ से। अब यहाँ पर क्या है कि मेरे को I D को यहाँ से निकालना पड़ेगा। आप यहाँ पे देखो I D यहाँ पे यू आर एल में है, तो यू आर एल में से अब मेरे को I D निकालनी पड़ेगी। तो ये काम हम कर सकते हैं यूज पैरम्स की हेल्प से। हमारे पास यहाँ पे रिएक्ट राउट राउटर डॉम के अंदर एक यहाँ पे एक रिएक्ट का हुक होता है जो कि कस्टम हुक है, जो कि होता है यूज पैरम्स के नाम से, ठीक है। यूज पैरम्स के नाम से ये वाला हुक होता है एंड आपको यहाँ पे इसको इनिशियलाइज करवाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कॉन्स्ट पैरम्स, या फिर आप सीधा पैरम्स जो होता है वो एक ऑब्जेक्ट होता है, तो आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट को डीस्ट्रक्चर करके यहाँ से आप सीधा I D को निकाल सकते हो। मैंने यहाँ पे लिखा यूज पैरम्स। इतना अगर आप लिख लिख दोगे तो इतने से हो जाएगा। चला के देखते हैं, हाँ चल रहा है। यहाँ पे एक सेकंड देखता हूँ कि वो ए पी आई कॉल जा रही है क्या। आ, सबसे पहले तो भाई एरर इतने सारे हैं। हाँ ठीक है, उससे दो एरर हैं, ठीक है। ए पी आई कॉल जा रही है, आप यहाँ पे देखो इसने यहाँ पे फोर फोर जीरो फोर फेंक दिया, तो ये ए पी आई कॉल गई है यहाँ पे, बट can not get आया। Can not get get यहाँ पे इसलिए आया क्योंकि बैकएंड में मेरे पास ऐसी कोई राउटिंग नहीं है जिससे मैच होता हो। तो सही है। सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे राउट बनाना पड़ेगा बैकएंड में, तो राउट बना लेते हैं। तो यहाँ पे वापस आते हैं एंड यहाँ पे मैं गया इंडेक्स डॉट जे एस में, इंडेक्स डॉट जे एस में नहीं मेरे को जाना, मेरे को जाना है यहाँ पे राउट में, और राउट में मेरे को यहाँ पे अब एक और राउट बनाना है। मैंने यहाँ पे लिखा राउटर डॉट गेट और मेरे को यहाँ पे जो डेटा है उसको गेट करना है, लेकिन वो गेट करना है मेरे को उसको कॉलन I D के बेसिस पे, ठीक है। यहाँ पे जो डेटा आएगा वो एक वेरिएबल है, यहाँ पे जो ये पैरम आएगा ये एक वेरिएबल है। तो यहाँ पे मैंने कॉलन I D लगाया और यहाँ पे सिंगल यूजर है तो यहाँ पे आ गया गेट यूजर, और यहाँ पे मैंने लिखा सपोज गेट यूजर, एक फंक्शन बनाया। यूजर कंट्रोलर के अंदर चलते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा suppose user controller dot J S, बिल्कुल सही है। यहाँ पे मैंने लिखा सपोज एक्सपोर्ट कॉन्स्ट और ये आ जाएगा आपका गेट यूजर इक्वल्स टू, और यहाँ पे आ जाएगा सिंक एंड यहाँ पे आ जाएगा आपका रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स, this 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 and this, perfect है। इसी को ही कॉपी कर लेते हैं क्योंकि अब मेरे को यहाँ पे जो डेटा निकालना है वो कंडीशनल बेस्ड होगा। यहाँ पे आप मैंने आप मैं, मैंने आपको क्या बोला था कि अगर हम फाइंड के अंदर कुछ भी मेंशन नहीं करते, अगर मैं यहाँ पे फाइंड के अंदर कुछ भी मेंशन नहीं करता तो जो मेरे पास डेटा निकल के आएगा वो यहाँ पे निकल के आ, वो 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 यहाँ पे निकल के आएगा सारा डेटा। तो मेरे पास यहाँ पे जो वो वो मेरे पास सारा डेटा निकाल के देगा। बट अगर मैं यहाँ पे फाइंड के अंदर कुछ यहाँ पे मेंशन करता हूँ तो यहाँ पे उस पर्टिकुलर आईडी का डेटा आएगा, उस पर्टिकुलर कंडीशन पे डेटा आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे को यहाँ पे क्या क्या करना है, मेरे को यहाँ पे पीछे से मैं, मेरे पास यहाँ पे एक आईडी आ, आ रही है, ठीक है, वो मेरे को यहाँ पे निकालनी है। तो वो पैरम्स के थ्रू आ रही है। अब जब भी आप यहाँ पे यू आर एल में कुछ भी यहाँ पे एक वेरिएबल आता है ना तो वो पैरम्स होते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको यहाँ पे जाके दिखाऊँ कंसोल डॉट लॉग, तो मैं सपोज यहाँ पे लिखता हूँ रिस्पॉन्स के अंदर हमारे पास पैरम्स आते हैं, ठीक है। पैरम्स एक ऑब्जेक्ट होता है और उस ऑब्जेक्ट के अंदर आईडी एक फील्ड है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ एक सेकेंड, तो यहाँ पे एक सेकेंड देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो यहाँ पे एक ए पी आई हिट होनी चाहिए, बट ये बोल रहा है can not read params of undefined. अरे response dot param dot I D नहीं है, सॉरी my bad, यहाँ पे आ जाएगा request dot param dot I D, क्योंकि रिक्वेस्ट में आ रही है पैरम्स। पैरम्स जो है वो जो ए पी आई रिक्वेस्ट है उसके अंदर है। तो अब अगर मैं आपको यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे टू आ चुका है। अब आप यहाँ पे काम कर सकते हो कि अंडरस्कोर I D पे जो आपके request dot params dot I D हैं आप यहाँ पे उसको डाल सकते हो। रिक्वेस्ट के बेसिस पे जो पैरम डॉट I D है आप यहाँ पे उसको डाल सकते हो। एक सिंगल यूज़र को ये यहाँ से रिटर्न करेगा, तो मैंने यहाँ पे सिंगल यूज़र डाला। चला के देखते हैं, I hope चलना चाहिए, ठीक है, वरना एक और मेथड भी है फिर वो यूज़ करेंगे। हाँ चल गया। आप यहाँ पे देखो आयुष्मान खुराना जो है वो यहाँ पर आ चुका है। मैंने यहाँ पर क्या बताया था आपको कि अगर आप फाइंड के अंदर कुछ भी कंडीशन मेंशन नहीं करते तो यहाँ पे वो सिर्फ वो सारा डेटा उठा के लाएगा। बट मैंने यहाँ पे क्या किया, अंडरस्कोर आईडी मैंने यहाँ पे request dot param dot I D यहाँ पे मेंशन कर दी, तो वो उसने सिर्फ मेरे को वही डेटा रिटर्न किया है जो यहाँ पे इससे मैच हुआ है, जो इससे यहाँ पे मैच हुआ है इसने यहाँ पर मेरे को सिर्फ वही डेटा रिटर्न किया है। तो I hope clear हुआ होगा। <laughs> ठीक है, इसका एक तरीका और होता है, एक तो यहाँ पे ये तरीका है, एक और तरीका और होता है इसका, मैं दिखाता हूँ आपको। Const user is equals to await, एक फंक्शन होता है, बेसिकली फंक्शन होता है फाइंड बाय आईडी। अगर आप फाइंड करना चाहते हो MongoDB की आईडी से, यहाँ पे जो अंडरस्कोर आईडी होती है ना, ये MongoDB की आईडी होती है। MongoDB अंदर से इंडेक्सिंग करने के लिए, फाइंड करने के लिए, मतलब काफ़ी सारी कैलकुलेशंस करने के लिए इस अंडरस्कोर आईडी का यूज़ करता है वो इंटरनली।
तो अगर आप अंडरस्कोर आईडी नहीं भी डाल रहे तो फिर भी MongoDB एक अंडरस्कोर आईडी को मेंटेन करता है खुद के यूज़ के लिए, ठीक है। तो अगर आपको इस अंडरस्कोर आईडी के बेसिस पे कोई डेटा निकालना है, ठीक है, इस अंडरस्कोर आईडी के बेसिस पे अगर आपको कोई डेटा निकालना है तो यहाँ पे एक डायरेक्ट फंक्शन है हमारे पास फाइंड बाय आईडी, और फाइंड बाय आईडी के अंदर आप यहाँ पे सीधा मेंशन कर सकते हो request dot params dot I D, ठीक है, क्योंकि जो रिक्वेस्ट डॉट पैरम्स के अंदर जो आईडी आ रही है वो अंडरस्कोर आईडी ही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने request dot params dot I D लिखा, चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट चलेगा। रिफ्रेश किया मैंने, आप यहाँ पे देखो बिल्कुल परफेक्ट चला है, आयुष्मान खुराना यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट लिया है। तो ये दो तरीके हैं, इन दो तरीकों से आप यहाँ पे जो डेटा है वो निकाल सकते हो। तो डेटा अपने पास यहाँ पर आ चुका है। अब मेरे को इन इस डेटा को मेरे को फिल भी करवाना है। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे एक स्टेट बनानी पड़ेगी, स्टेट ऑलरेडी बनी हुई है। अब यहाँ पे जो रिस्पॉन्स आया है मैं, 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 मेरे पास यहाँ पे सेट यूजर में मेरे को यहाँ पे करना है रिस्पॉन्स डॉट यूजर। तो जो सारा डेटा है वो मेरा यहाँ पे आ चुका है अब इस यूजर वेरिएबल के अंदर, ठीक है। अब मेरे को एक एक करके जो सारा डेटा है उसको वापस फिल करना है इन टेक्स्ट फील्ड्स में। ये जो यहाँ पे इनपुट फील्ड आप देख रहे हो इसमें मेरे को सारा डेटा को फिल करना है। अब यहाँ पे एक चीज़ आती है, एक कॉन्सेप्ट आता है बेसिकली React का, जो कि होता है कंट्रोल्ड कॉम्पोनेंट्स। हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, दो तरह के कॉम्पोनेंट्स होते हैं, कंट्रोल्ड कॉम्पोनेंट होता है, एक अनकंट्रोल्ड कॉम्पोनेंट होता है। कंट्रोल्ड कॉम्पोनेंट और अनकंट्रोल्ड कॉम्पोनेंट तो बेसिकली हम यहाँ पे बात कर रहे हैं जो हमारे फॉर्म एलिमेंट्स होते हैं उनकी। फॉर्म एलिमेंट्स काफ़ी तरह के होते हैं, एक तो ड्रॉप डाउन होता है, एक input type is equals to text होता है जो कि टेक्स्ट फील्ड होती है, फिर एक बटन कंपोनेंट होता है, ठीक है, बटन होता है, इनपुट फील्ड होती है, रेडियो बटन होता है, चेकबॉक्स होता है, ये सब हमारे फॉर्म एलिमेंट्स होते हैं। जितने भी फॉर्म एलिमेंट्स होते हैं उन सब में एक प्रॉप होता है, आपने नोटिस किया होगा, उन सब में एक प्रॉप होता है जो कि होता है वैल्यू प्रॉप, ठीक है। जितने भी फॉर्म एलिमेंट्स आपको मिलेंगे उनमें आपको एक वैल्यू प्रॉप मिलेगा, ठीक है। अगर इस वैल्यू प्रॉप को आप कंट्रोल कर रहे हो, सपोज मैं यहाँ पे वैल्यू के अंदर मैं यहाँ पे सपोज कोड फॉर इंटरव्यू डाल रहा हूँ, तो आप यहाँ पे देखोगे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे code for interview fill up होके आएगा। आप यहाँ पे देखो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे code for interview fill up हो गया है, ये मैंने नहीं डाला, ये यहाँ पे रिफ्रेश किया मैंने, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आप देखो कोड फॉर इंटरव्यू आया, ठीक है। अगर अब यहाँ पे क्या है, इस वैल्यू जो यहाँ पे प्रॉप है इसको मैं कंट्रोल कर रहा हूँ, तो जब ये जो वैल्यू प्रॉप है इसको आप कंट्रोल करते हो तो उस टाइम पे इसको बोला जाता है कंट्रोल्ड कंपोनेंट। उस टाइम पे इस पूरे कंपोनेंट को बोला जाता है कंट्रोल्ड कंपोनेंट। बट जब इस वैल्यू प्रॉप को आप कंट्रोल नहीं कर रहे, इस वैल्यू प्रॉप को फॉर्म कंपोनेंट कंट्रोल कर रहे हैं, तो उस केस में इसको बोला जाता है अनकंट्रोल्ड कंपोनेंट। तो यहाँ पे इस टाइम पे ये एक अनकंट्रोल्ड कंपोनेंट है, ठीक है। बट अब मैं चाहता हूं कि मैं डेटा यहाँ पे ऑलरेडी फिल कर दूं, जो डेटा मेरे पास आया है यहाँ पे, जो हमने अभी अभी डेटा निकाला है डेटाबेस में, जो हमने यहाँ पे इस यूजर स्टेट के अंदर स्टोर भी करवाया है, उसको मेरे को अब इसके अंदर फिल करना है। तो मेरे को इसको एक कंट्रोल्ड कंपोनेंट बनाना पड़ेगा, तो मेरे को यहाँ पे वैल्यू प्रॉप का यूज करना पड़ेगा। सारा जो डेटा है मेरा वो है मेरा यूजर के अंदर, और यूजर के अंदर एक प्रॉप है नेम के नाम से, एक एक प्रॉपर्टी है नेम के नाम से। तो यूजर डॉट नेम के अंदर से मैं यहाँ पे नेम निकाल सकता हूँ। चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ, एक सेकेंड, कुछ एरर आ गया, फट गया <laughs> यूजर डॉट नेम, हाँ देखना पड़ेगा क्या भसड़ हुई है।
आ, क्या बोल रहे हैं, can not read property name of undefined. क्यों भाई, क्या हुआ? ओ I got it. मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे लिखा रिस्पॉन्स डॉट यूजर, बट ये रिस्पॉन्स डॉट यूजर नहीं है, रिस्पॉन्स डॉट डेटा है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि रिस्पॉन्स के अंदर एक डेटा एक प्रॉपर्टी होती है जिसके अंदर हमारा पूरा ए पी आई का रिस्पॉन्स आता है। अब अगर मैं आपको यहाँ पे चला के देखो, मैंने रिफ्रेश किया तो आप यहाँ पे देखो आयुष्मान खुराना यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप हो गया है। मैं यहाँ पे वापस गया और मैं यहाँ पे सपोज इस पर क्लिक कर रहा हूँ पंकज त्रिपाठी पे, तो पंकज त्रिपाठी यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप हो गया है। तो इस तरह से हम एक जो हमारा यहाँ पे सिलेक्ट कंपोनेंट होता है, ठीक है, मतलब जो एक फॉर्म एलिमेंट्स होते हैं उनके अंदर एक प्रॉप होता है जो कि वैल्यू प्रॉप होता है, एंड उस वैल्यू प्रॉप की हेल्प से आप उस आ, उसकी वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो I hope clear हुआ होगा। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मतलब बहुत वाइडली यूज यूज होता है ये वाला कॉन्सेप्ट। तो हमने यहाँ पे वैल्यू लिखा, वैल्यू के अंदर मैंने यहाँ पे लिखा यूजर डॉट फोन। परफेक्ट है सर, बिल्कुल मस्त है। और सुनाइए, चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो सारी वैल्यूज यहाँ पे आएंगी, ठीक है। एक सेकंड वापस जाते हैं। अब अब अगर मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ, ये देखो ईमेल को क्या हुआ, you user dot value लिख दिया मैंने, यहाँ पे ईमेल आएगा, <laughs> ठीक है। वापस चलते हैं, इस पर मैंने क्लिक किया, सारी वैल्यूज आ चुकी हैं। इस पर मैंने क्लिक किया, सारी वैल्यूज आ चुकी हैं। इस पर मैंने क्लिक किया, आयुष्मान खुराना की सारी वैल्यूज हैं। इस पर मैंने क्लिक किया, नवाजुद्दीन सिद्दीकी की सारी वैल्यूज हैं। तो मस्त है। अब यहाँ पे मेरे को क्या क्या करना है कि अब यहाँ पे मेरे को इसमें डेटा को एडिट करके इसमें डेटा को एडिट करके एक ए पी आई बनानी है। अगर यूजर यहाँ पे वैल्यू को एडिट करता है, सपोज मैंने यहाँ पे नवाजुद्दीन के आगे लिख दिया सपोज सिद्दीकी, ठीक है, तो यहाँ पे जो है यूजर यहाँ पे अगर वैल्यू को एडिट करता है तो उसके लिए हमने यहाँ पे on change function already call किया हुआ है, जैसे कि हमने यहाँ पे एड यूजर के केस में देखा भी था, ठीक है। हमने यहाँ पे on change on value change function already call किया हुआ है, जो कि यहाँ पे ऑन वैल्यू चेंज पे यहाँ पे जो सारा डेटा है वो मेरे को ला के देगा। बट अब मेरे को ये जो एडिट यूजर है इसके क्लिक पे एक ए पी आई को यहाँ पे कॉल करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो एडिट यूजर डिटेल्स आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैं डेटा को ऐड नहीं कर रहा हूँ, एडिट कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे एडिट लिखा। अब यहाँ पे ऐड यूजर ए पी आई नहीं है, ये जो ए पी आई है एडिट यूजर है, ठीक है। ये जो ए पी आई है यहाँ पे ये एडिट यूजर है, और यहाँ पे मैंने यूजर भेजा जो कि मेरा यहाँ पे यूजर मेरा यूजर के नाम से मेरे पास यहाँ पे ये पूरा है वो है, क्या बोलते हैं, पूरा ऑब्जेक्ट है। लेकिन यहाँ पे कौन से यूजर को मेरे को एडिट करना है, अब यहाँ पे क्या होगा, यूजर का डेटा तो मेरे पास ऑलरेडी सेव है डेटाबेस में, तो मेरे को जो यूजर का डेटा ऑलरेडी सेव्ड है उसको निकालना पड़ेगा डेटाबेस में से, उससे नए यूजर के डेटा को उससे रिप्लेस करना पड़ेगा और उसको वापस डेटाबेस में डालना पड़ेगा। तो निकालने के लिए एक पर्टिकुलर I D मेरे को चाहिए होगी, कौन से पर्टिकुलर डेटा को आप यहाँ पे रिप्लेस कर रहे हो। मैं यहाँ पे I D field को भी भेजूंगा। परफेक्ट है सर, बिल्कुल मस्त है। <laughs> तो I think ये क्लियर होगा। उसके बाद मेरे को नेविगेट ऑल पे यहाँ पे भेज देना है इसको। तो यहाँ पे एडिट यूज़र जो अपनी ए पी आई है इसको ऊपर लेके चलते हैं। ऐड यूज़र की जगह मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया एडिट यूज़र को। यहाँ पर आए A P I dot J S में, ठीक है। एंड यहाँ पे सपोज मैंने लिखा यहाँ पे export const edit user is equals to, और यहाँ पे आ जाएगा असिंक। पीछे से दो वैल्यूज में पास कर रहा हूँ, एक तो है यूज़र, एक है I D. And यहाँ पे लिखा मैंने ट्राई और कैच, इसकी एक्सेप्शन हैंडलिंग की मैंने यहाँ पे ट्राई और कैच लिखने के बाद मैंने यहाँ पे सपोज एरर लिखा। तो यहाँ पे आपको लिखना है कंसोल डॉट लॉग और error while calling edit user A P I, ठीक है। और यहाँ पे एरर को मैंने प्रिंट करवा दिया। अब एक ए पी आई को मेरे को यहाँ पे कॉल करना है। सबसे पहले मेरे को इसको रिटर्न करना पड़ेगा, रिटर्न करके अवेट और एक्सियोस की हेल्प से। अब ये एक पोस्ट ए पी आई होगी क्योंकि मेरे को यहाँ पे डेटा भेजना है, बट यहाँ पे मेरे को I D के बेसिस पे डेटा भेजना है। तो जैसे हमने यहाँ पर ये किया था ना, बिल्कुल सेम मेरे को यहाँ पर करना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने I D के बेसिस पे इसको भेजा, बट ये एक पोस्ट ए पी आई तो हम यहाँ पे बॉडी भेज सकते हैं। मैंने यहाँ पे यूजर को भेजा, सही है सर, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे राउट पे जाना है। राउट पे अब मेरे को यहाँ पे एक नया राउट बनाना है। मैंने यहाँ पे लिखा suppose router dot post A P I है, तो यहाँ पे मैंने पोस्ट लिखा, ठीक है। अब यहाँ पे अंडरस्कोर I D मेरे को यहाँ कॉलन I D मेरे को यहाँ पे डालना पड़ेगा। कॉलन I D इसलिए क्योंकि वहाँ से एक वेरिएबल आ, आ रहा है, और यहाँ पे आ जाएगा एडिट यूज़र, ठीक है। एडिट यूज़र को मेरे को यहाँ पे कंट्रोलर फंक्शन के अंदर बनाना है। मैंने यहाँ पे कंट्रोलर फंक्शन के अंदर एडिट यूज़र बनाया। ये क्यों एरर दे रहा है? आ, क्या हुआ इसको? अच्छा यहाँ पे मैंने दो बार लगा दिया, सॉरी सॉरी सॉरी, मस्त, ठीक है। तो राउट आ गया, यहाँ पे एडिट यूज़र आ गया। यूज़र कंट्रोलर के अंदर जाना है और यहाँ पे मेरे को एक नई ए पी आई बनानी है जो कि होगी एडिट यूज़र के नाम से। मैंने यहाँ पे लिखा है एक्सपोर्ट कॉन्स्ट और edit is equals to async लगाया। दो चीज़ें मेरे को मेरे पास यहाँ पे होंगी, एक तो रिक्वेस्ट होगा, एक यहाँ पे रिस्पॉन्स होगा, एंड परफेक्ट। अब सबसे पहले तो मे, मेरे पास पीछे से पोस्ट ए पी आई की बॉडी आ, आ रही है। बॉडी में एक ऑब्जेक्ट आ, आ रहा है। सबसे पहले मेरे को उस ऑब्जेक्ट को वैलिडेट करना पड़ेगा कि ब्रो वो ऑब्जेक्ट वही है ना, उसके रिक्वायरमेंट वही है ना जैसी मेरे को चाहिए। तो रिक्वेस्ट की बॉडी में वो ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी कर, करके इसको निकाला और यहाँ पे आ जाएगा एडिट यूज़र सपोज, और मैंने यहाँ पे न्यू यूज़र का यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाया और न्यू यूज़र का ऑब्जेक्ट बना के मैंने यहाँ पे इस यूज़र को यहाँ पे पास किया। ये इसको वैलिडेट कर देगा कि यूज़र आपका वैलिड है या नहीं है, जो डेटा है वो वैलिड है या नहीं है। फिर मैंने यहाँ पे लगाया ट्राई और कैच, ट्राई और कैच लगा के मैंने यहाँ पे एरर लिखा और मैंने यहाँ पे लिखा सपोज रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, ठीक है। अगर एरर आता है तो मेरे को यहाँ पे रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस में सपोज चार सौ नौ, चार सौ नौ की हम उसको एडिट नहीं कर पाए, जेसन क्या एरर है मेरे को यहाँ पे वो डालना है, तो एरर डॉट मैसेज, परफेक्ट।
ठीक है, अब ट्राई के अंदर अब मेरे को यहाँ पे अपडेट करना है। ठीक है, तो जैसे हमारे पास यहाँ पे फाइंड करने के लिए फाइंड फंक्शंस होते हैं, फाइंड वन और फाइंड मैनी होता है, फाइंड वन और फाइंड मैनी। ऐसे अगर आपको अपडेट करना है तो अपडेट के लिए हमारे पास यहाँ पे फंक्शन होता है, एक तो अपडेट होता है, एक अपडेट वन होता है, एक अपडेट मैनी होता है। ठीक है, हम यहाँ पे हमें यहाँ पे एक यूजर ऑब्जेक्ट को अपडेट करना है तो मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ अपडेट वन फंक्शन का। अपडेट वन फंक्शन किससे कॉल होगा, कौन सी कलेक्शन मेरे को यूज करना है, यूजर कलेक्शन पे यूज यूज करना है। असिंक्रोनस रिक्वेस्ट अवेट लगाना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे लिखा await user dot update one, दो आर्ग्यूमेंट लेता है, ठीक है। पहला आर्ग्यूमेंट होता है एक ऑब्जेक्ट जिसमें आप कंडीशन पास कर सकते हो कि कौन से यूजर को आपको अपडेट करना है। मैंने यहाँ पे लिखा अंडरस्कोर I D colon और रिक्वेस्ट पैरम्स के अंदर आएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे ऊपर किया था ये request dot params dot I D, बिल्कुल सेम करना है, request dot params dot I D. ठीक है, इस एक कंडीशन से मेरे पास वो ऑब्जेक्ट आ जाएगा। इस और इस ऑब्जेक्ट को मेरे को रिप्लेस करना है किस ऑब्जेक्ट से, एडिट यूजर ऑब्जेक्ट से, सही है, तो इससे हो जाएगा। फिर यहाँ पे मेरे को रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस भेजना है, अगर सक्सेसफुल एडिट होता है तो दो सौ एक मैंने यहाँ पे स्टेटस भेजा डॉट जेसन, ठीक है, और जो अपना एडिट यूजर है उसको भेज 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 देते हैं वापस। तो इतना करने से शायद होना चाहिए, चला के देख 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 लेते हैं, मेरे ख्याल से तो होना चाहिए <laughs> बाकी मेरे को पता नहीं, कुछ कह नहीं सकता मैं। इसी को एडिट करते हैं, नवाजुद्दीन एंड सिद्दीकी, ठीक है, एडिट किया, परफेक्टली एडिट हुआ। आप यहाँ पे देखो नवाजुद्दीन की जगह आ चुका है नवाजुद्दीन सिद्दीकी, ठीक है <laughs> मस्त है। पंकज यहाँ पे अगर आप देखो यूजर नेम यहाँ पे पंकज है, पंकज को एडिट करते हैं, पंकज लिख रहा हूं मैं यहाँ पे सपोज त्रिपाठी, ठीक है, पंकज की जगह मैंने यहाँ पंकज त्रिपाठी लिखा, एडिट किया। आप यहाँ पे देखो पंकज लिखा हुआ था पहले यहाँ पे, अब यहाँ पे आ चुका है पंकज त्रिपाठी। डेटाबेस में भी चेंज होगा, डेटाबेस में यहाँ पे आप देखो यहाँ पे पंकज लिखा हुआ है, रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश का बटन कहाँ गया, ये रहा, ये कैसे क्लोज होगा, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे मैंने आप आप अगर देखो यहाँ पे तो यहाँ पे आ चुका है पंकज त्रिपाठी और जो बाकी के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। तो डेटाबेस में सक्सेसफुली यहाँ पे अपडेट अपडेट हो रहा है। अब तीन ऑपरेशंस हम यहाँ पर देख चुके हैं, create, read and update. Last operation रहता है जो कि है डिलीट ऑपरेशन। डिलीट ऑपरेशन करने के लिए हमें यहाँ पे वापस जाना है और यहाँ पे मेरे को जाना है किस पे, ऑल यूजर्स पे। और ये जो है यहाँ पे सिंपल में कुछ नहीं करना, यहाँ पे बस मेरे को एक ऑन क्लिक लगा लगाना है कि जैसे ही इस बटन पे जैसे यहाँ पे क्लिक होगा वैसे ही मेरे को एक फंक्शन यहाँ पे कॉल कर देना है जो कि है डिलीट यूजर, जो कि यूजर को डिलीट कर देगा। लेकिन कौन से यूजर को डिलीट करना है ये भी जो मेरे को बताना पड़ेगा। जिस भी यूजर को मेरे को डिलीट करना है उस यूजर को मेरे को यहाँ पे यूनिकली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। जिस भी यूजर को आपको डिलीट करना है उस यूजर को आपको यहाँ पे यूनिकली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। यूनिकली आइडेंटिफाई हम कैसे कर सकते हैं, यूजर की आईडी से। तो आपको यहाँ पे इस फंक्शन के अंदर यूजर डॉट आईडी यहाँ पे पास करना पड़ेगा, user dot underscore I D, sorry I D नहीं है यहाँ पे अंडरस्कोर आईडी। एक सेकेंड एरर्स देख लेते हैं। Delete user is not defined, हाँ वो पता है मेरे को, बना लेता हूँ मैं <laughs> तो I hope ये क्लियर हो रहा होगा आपको, ठीक है। यहाँ पे लिखा मैंने कॉन्स्ट और यहाँ पे आ जाएगा delete user equals to this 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 and this and this, perfect, ठीक है। यहाँ पे असिंक लगाते हैं, यहाँ पे मेरे को एक ए पी आई को कॉल करना है sir, await and delete user, ठीक है। डिलीट यूजर ए पी आई मैंने यहाँ पे कॉल करी, ए पी आई के अंदर जाते हैं। अब यहाँ पे मेरे को सर एक ए पी आई बनानी है जो कि होगी आपकी डिलीट यूजर के नाम से। मैंने यहाँ पे लिखा export const and delete and user, async request होगी, पीछे से पीछे से मेरे को I D भेजनी है, सॉरी मैं भेजना भूल गया। यहाँ पे ऑल यूजर्स के अंदर गया और यहाँ पे एक I D आ रही है मेरे पास पीछे से, जो मैंने नीचे से मैंने user dot underscore I D pass की थी, तो वो I D मैंने यहाँ से पास की, ठीक है। यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पे असिंक के अंदर मैंने यहाँ पे I D पास करी एंड बिल्कुल मस्त है, परफेक्ट है। अब यहाँ पे ट्राई और कैच लगा लेते हैं सर, ट्राई एंड कैच मैंने यहाँ पर लगाया, एरर लिखा मैंने यहाँ पे और ये हो जाएगा आपका console dot log, console dot log लिखा मैंने यहाँ पे and error while calling delete user A P I. अरे एक चीज़ और है, ये तो मैं बताना ही भूल गया। यहाँ पे मैंने पोस्ट लिखा है ना, एडिट यूजर के केस में यहाँ पे मैंने पोस्ट ए पी आई को कॉल किया है। आप यहाँ पे पुट ए पी आई को भी कॉल कॉल कर सकते हो, ठीक है। पुट का मतलब वो तो होता है कि आप एडिट करना चाहते हो, ये एक एडिट ए पी आई है। तो अगर आपको यूनिकली आइडेंटिफाई करना है अपनी ए पी आई को तो आप यहाँ पे पुट भी लिख, लिख सकते हो। जो आ, क्या बोलते हैं उसको <laughs> क्या कहते हैं उसको <laughs> जो रिस्पॉन्स है वो बिल्कुल सेम रहेगा। आपको यहाँ पे पुट लिखना है, ठीक है। मतलब आप यहाँ पे पोस्ट भी लिख, लिख सकते हो, कोई डिफरेंस नहीं है। मैंने आपको पोस्ट से चला के दिखा दिया, पोस्ट से भी चल जाएगा। बट अगर आपको पुट लिखना है आप यहाँ पे पुट भी लिख सकते हो। उस केस में आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा एंड आपको यहाँ पे पोस्ट की जगह आपको यहाँ पे पुट लिखना है, ठीक है, क्योंकि अभी एक पोस्ट ए पी आई नहीं है, एक पुट ए पी आई है। चला के मैं आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल सही चलेगा विदाउट एनी इश्यूज। तो मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया। रिफ्रेश करने के बाद अगर सपोज किसको अपडेट करें, आ, इसको अपडेट कर रहे हैं, यहाँ पे आयुष्मान लिखा हुआ है, इसको आयुष्मान खुराना करना है मेरे को। मैंने यहाँ पे इसको अपडेट किया, यहाँ पे मैंने एक खुराना लिखा, ठीक है। एडिट यूजर मैंने क्लिक किया, आप यहाँ पे देखो सक्सेसफुली यहाँ पे अपडेट हुआ है, आयुष्मान खुराना आ चुका है यहाँ पे। तो एक्चुअल में ये जो यहाँ पे एडिट ए पी आई होती है ये पुट ए पी आई होती है, ठीक है। तो आप इसको पोस्ट ए पी आई ना लिख के आप इसको पुट ए पी आई भी लिख सकते हो, ठीक है, एक ही बात है। सेम तरीके से यहाँ पे डिलीट यूजर के केस में हमारे पास एक ए पी आई होती है जिसको हम बोलते हैं डिलीट ए पी आई। तो आप यहाँ पे अवेट लगा के एक्सियोस डॉट डिलीट को भी कॉल कर सकते हो। सही है सर, बिल्कुल ठीक है। डिलीट के अंदर आपको बिल्कुल यहाँ पे सेम करना है। मैंने सपोज यहाँ पे आ, इसके अंदर मैं यहाँ पे यू आर एल पास किया और यू आर एल के साथ आप यहाँ पे जो आपकी I D है उसको पास कर सकते हो। बस इतना सा काम करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे राउट में जाना है, आपको यहाँ पे एक नया नया आपको यहाँ पे राउट बनाना पड़ेगा। <laughs> मतलब इजी है, ठीक है। अगर आपको I hope आपको इजी लग रहा होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे अंडरस्कोर आईडी मैंने लिखा क्योंकि पीछे से अंडरस्कोर आईडी आ रही है, और यहाँ पे लिखा डिलीट यूजर, और डिलीट यूजर को मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा suppose delete user, user controller के अंदर जाना है, यहाँ पे मेरे को एक एपीआई बनानी है जो कि यूज़र के डेटा को डिलीट कर देगी। मैंने यहाँ पे लिखा const delete user is equals to async, and यहाँ पे आ जाएगा request and response this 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 and this, ठीक है। ट्राई और कैच लगाते हैं, ट्राई और कैच यहाँ पे मैंने लगाया एरर। <clears throat> भाई मुँह भी दुख गया बोलते बोलते, क्या करें। डॉट जेसन एंड यहाँ पे ये आ गया। फिर आपको यहाँ पे मैसेज के अंदर आपको यहाँ पे लिखना है एरर डॉट मैसेज। सही है सर, बिल्कुल ठीक है। अब जैसे यहाँ पे अपडेट एपीआई है, अपडेट वन है, अपडेट मैनी है, ऐसे ही हमारे पास यहाँ पे होता है डिलीट, ठीक है। एक डिलीट होता है, एक डिलीट वन होता है, एक डिलीट मैनी होता है। मेरे को यहाँ पे सिर्फ एक ऑब्जेक्ट को डिलीट करना है, इसलिए आपको यहाँ पे लिखना है डिलीट वन, ठीक है। किसकी हेल्प से होगा? सेम यूजर की हेल्प से होगा, यूजर डॉट डिलीट वन, ठीक है। एक वो एपीआई है, प्रॉमिस रिटर्न करेगा, असिंक्रोनस एपीआई है, तो आपको यहाँ पे अवेट लगाना पड़ेगा। डिलीट वन मैंने यहाँ पर लिखा और सेम करना है, कंडीशन मेंशन करनी है request dot params dot I D, बस इतना सा काम करना है। इतना करते ही आपका जो यूजर है वो डिलीट डिलीट भी हो जाएगा। मैंने यहाँ पे सपोज इसको रिफ्रेश किया, डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट हो चुका है। Maximum call stack size exceed है, अरे ब्रो इन प्रॉमिस, ओके मैंने अवेट नहीं लगाया, सॉरी my bad. Await लगा हुआ है, असिंक भी लगा हुआ है। ओ got it got it got it got it. यहाँ पे क्या है, सेम फंक्शन है। आप यहाँ पे देखो, मैंने यहाँ पे सेम फंक्शन बनाया, उसके अंदर मैंने यहाँ पे सेम फंक्शन को कॉल कर दिया। इस फंक्शन को मेरे को नाम दूसरा लेना पड़ेगा, मेरे को यहाँ पे लेना पड़ेगा डिलीट यूजर डिटेल्स, ठीक है। डिलीट यूजर डिटेल्स मैंने यहाँ पे लिया। नीचे चलते हैं, यहाँ पे मेरे को डिलीट यूजर की जगह कॉल कॉल करना पड़ेगा डिलीट यूजर डिटेल्स को, ठीक है। अब अब सही चलना चाहिए। ठीक है, बोल रहे delete user is not defined, उसको इंपोर्ट करना करना पड़ेगा। यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे लिखा सपोज डिलीट यूजर, ठीक है, मस्त। वापस आते हैं, रिफ्रेश किया, अरे कहाँ चला गया <laughs> रिफ्रेश किया मैंने, सही चल रहा है। यहाँ से मैंने इसको डिलीट डिलीट किया, डिलीट होना चाहिए। रिफ्रेश करके देखते हैं, हाँ डिलीट हुआ है। आप यहाँ पे देखो नवाजुद्दीन सिद्दीकी यहाँ पे नहीं है, बट ये ऑलरेडी मेरे को यहाँ पे बताना चाहिए इसको। अगर यूजर अगर डिलीट हो चुका है तो उसको बता देना चाहिए मेरे को। तो इसके लिए मेरे को यहाँ पे एक एपीआई कॉल करनी पड़ेगी जो कि अपडेटेड डेटा लेकर आएगा। गेट यूजर्स एपीआई मेरे को यहाँ से कॉल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आते हैं ऑल यूजर्स पे एंड यहाँ पे गेट यूजर्स, गेट यूजर्स तो ऑलरेडी मैंने इम्पोर्ट किया हुआ है। हाँ ठीक है ठीक है, गेट ऑल यूजर्स इसको कॉल कर देते हैं।
यहाँ पर आते हैं और यहाँ पे मैंने कॉल किया गेट ऑल यूजर्स को। तो चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ, ठीक है, बिल्कुल मस्त चलेगा, एकदम मक्खन। यहाँ पर ये बोल रहा है each child in list should have unique key prop. अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है यूनिक की का, ठीक है। I hope ये आपको यार ऑलरेडी पता होगा, इस इसकी एक्सप्लेनेशन को मैं थोड़ा सा स्किप मार रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझसे यार बोला नहीं जा रहा, मुंह दुख गया। <laughs> तो यहाँ पे आपको लिखना है user dot underscore I D. तो यहाँ पर ये मैंने यहाँ पे यूनिक की पास कर दी, तो यहाँ पर ये यूनिक की मांग रहा था। अब अगर मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाऊँ तो अब कोई एरर नहीं आएगा यहाँ पे, बिल्कुल मस्त है। यहाँ पे मैंने इसको डिलीट किया एंड डिलीट होना चाहिए था, बट ये कॉल क्यों नहीं हुआ, क्या हुआ इसको ब्रो? हम्म कुछ भसड़ है, कुछ भसड़ है, मेरे को एक सेकंड देखना पड़ेगा। आ, कहाँ जाना है, यूज़र कंट्रोलर के अंदर जाना। डिलीट यूज़र में यहाँ पे कुछ भसड़ है। ओ सॉरी my bad, मैंने यहाँ पे इसको रिटर्न तो किया ही नहीं। Response dot status two hundred dot JSON. हाँ भाई ठीक है भाई, फुल जल्दी मचाई हुई है मैंने। और यूज़र डिलीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। यहाँ से आपको रिटर्न करना पड़ेगा, वरना क्या होता है कि यहाँ यहाँ पे यहाँ पे मैंने रिस्पॉन्स में कोई रिटर्न नहीं किया, तो उसकी वजह से क्या हुआ था कि ए पी आई जो थी वो पेंडिंग में थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसको वापस रिटर्न करना पड़ेगा। इस पर मैंने क्लिक किया डिलीट पे, आप यहाँ पे देखो परफेक्ट चल रहा है, बिल्कुल मस्त चल रहा है। एक यूज़र को और ऐड कर लेते हैं <laughs> पंकज त्रिपाठी को वापस ऐड कर रहा हूँ मैं, पंकज पंकज बढ़िया। एक और को ऐड कर लेते हैं, नवाजुद्दीन को वापस ऐड करते हैं, Nawazuddin Siddiqui, Nawaz and Nawaz at the rate Gmail, बढ़िया। तो इसको मैंने परफेक्टली ऐड किया, बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है, ठीक है। एंड मैंने अगर दे, देखो एक चीज़ और दिखाता हूँ, इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं। तो डेटाबेस को मैंने यहाँ से रिफ्रेश किया तो यहाँ पे अब तीन डॉक्यूमेंट होने चाहिए, क्योंकि मेरे पास फ्रंट एंड पे सिर्फ तीन डॉक्यूमेंट्स हैं। आप यहाँ पे देखो तीन ही डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। एंड यहाँ से मैंने सपोज पंकज त्रिपाठी को यहाँ से डिलीट डिलीट किया एंड यहाँ पे मेरे पास सिर्फ दो डॉक्यूमेंट्स हैं। यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर, करके आपको दिखा देता हूँ। अब अभी मैं मेरे पास यहाँ पे टो, टो, टोटल डॉक्यूमेंट्स थ्री हैं, ठीक है। एंड जैसे मैंने यहाँ पे सपोज रिफ्रेश किया, इसको रिफ्रेश करते ही आप देखोगे कि यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट यहाँ से डिलीट हो चुका होगा एंड यहाँ पे अब सिर्फ दो डॉक्यूमेंट हैं। पहला डॉक्यूमेंट है कोड कोड फॉर इंटरव्यू, दूसरा डॉक्यूमेंट है नवाजुद्दीन, और पंकज त्रिपाठी यहाँ से डिलीट हो चुका है। बिल्कुल मस्त चल रहा है। इसको भी डिलीट करते हैं, बढ़िया चल रहा है। ऐड यूजर पे क्लिक करके आप यहाँ पे जा जा सकते हो, एडिट यूजर पे क्लिक करके आप डेटा को एडिट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एडिट पे क्लिक किया, वापस आ गया मैं, मस्त है। तो I hope video अगर पसंद आई होगी तो यार लाइक करना। इसको मैं स्किप कर रहा हूँ, इसके इंप्लीमेंटेशन को, जो होम पेज है उसके इंप्लीमेंटेशन को आप अपने हिसाब से इसको डिजाइन कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक करना, अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। आप हमें फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे, वहां पर आपको सर्च करना है code for interview. And and see you in the next video with another MERN project. Bye.